हेलो एंड वेलकम मैं हूँ अन्बीटी रिपोर्टर अमित प्रपोजल रिजेक्ट हो जाए तो ऐसे रेट करें परिशान नहो अगर आपके प्रपोजल को किसी ने रिजेक्ट कर दिया है तो आप परिशान बिलकुल नहो किसी के ठुकराने से लाइफ रुकती नहीं है नंबर एक, खुद को संभाले रिजेक्शन के बाद आपको सबसे पहले खुद को संभालना होगा आपको तनाव नहीं लेना है नंबर दो, निरने ले आपको निरनय लेना होगा कि उस व्यक्ति का दिल जीतना है या फिर लाइफ में आगे बढ़ जाना है अगर आपने अपने फ्रेंड को प्रपोस किया और वहां से प्रपोसल रिजेक्ट हुआ है तो उनसे अपनी दोस्ती ना तोड़े रिजेक्ट होने का मतलब लाइफ के सारे दर्वाजे बंध होना नहीं है इसलिए जीवन समाप्त करने जैसा कोई गलत कदम न उठाए आपको जो भी पसंद हो वो काम करें और लाइफ को एंजोई करें अगर किसी से आपको रिजेक्शन मिला है तो उसको सबक सिखाने का विचार मन में न लाएं और नहीं उससे दुश्मनी मान कर बैठें अगर आपका दिल तूटा है तो आप सैड सांग या फिर मूवी से दूर ही रहें ये आपको और दुखी कर सकते हैं आपको किसी भी प्रकार के नशे से दूर रहना है रिजेक्शन के कारण डिप्रेशन में नहीं आना है और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए NBT को सब्सक्राइब और फॉलो करें